दूसरा मेथड है हमारे पास scatter graph method. Scatter graph method जो है वो भी हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन हमें प्रोवाइड करता है, जिसमें हम ये समझते हैं कि वो मिक्स्ड कॉस्ट जो है वो हमारे पास फॉल करती है। वो जो स्ट्रेट लाइन होती है वो हमारी कॉस्ट की रिप्रेजेंटेटिव होती है और वो कॉस्ट हम ये समझते हैं कि इस स्ट्रेट लाइन जो है वो हमारी कॉस्ट फंक्शन होता है, ये कॉस्ट का ग्राफ होता है। हम पास्ट डाटा को और पास्ट प्रोडक्शन के और पास्ट कॉस्ट के डाटा को वो ग्राफ के ऊपर, ग्राफ पेपर के ऊपर प्लॉट करते हैं। जब हम लोग मैनुअल कैलकुलेशन कर रहे होते हैं तो ग्राफ पेपर को यूज करते हैं और ग्राफ पेपर के ऊपर उस ग्राफ, उसका एक ग्राफ बनाते हैं, जिसमें हम लोग दो चीजें यूज करते हैं, कॉस्ट इंफॉर्मेशन यूज करते हैं और प्रोडक्शन डाटा यूज करते हैं। प्रोडक्शन डाटा को हम लोग एक्स एक्सिस के ऊपर रखते हैं और कॉस्ट डाटा को हम लोग वाई एक्सिस के ऊपर रखते हैं। और जो हमारे पास एक टेबल होता है डिफरेंट लेवल ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर डिफरेंट कॉस्ट्स होती हैं, हम लोग इस ग्राफ के अंदर इसको प्लॉट कर देते हैं, हम लोग इसकी ग्राफ के ऊपर जो है वो इसको लिखते जाते हैं और उसके मुताबिक हमारा जो है वो एक डिफरेंट Scatter-Graph बन जाता है, जिसमें डिफरेंट पॉइंट्स होते हैं जो कि हम लोग ने यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे इस इलस्ट्रेशन में हमने शो किए हुए हैं। तो उसके बाद जो है वो हम लोग फिर इन पॉइंट्स के दरमियान में एक लाइन ड्रॉ करते हैं और उस लाइन को हम वाई एक्सिस तक खींच देते हैं या वाई एक्सिस से भी उसको काट देते हैं। तो जहां पे वो वाई एक्सिस को काटती है लाइन, वो हमारा जो है वो वाई इंटरसेप्ट कहलाता है। और वाई इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है कि वो फिक्स्ड कॉस्ट होती है, वो हमारी जो फिक्स्ड कॉस्ट होगी हमारे इस कॉस्ट फंक्शन के अंदर, उसको हम लोग फिक्स्ड कॉस्ट कहेंगे। इस लाइन को हम लोग जो है वो एक अंदाजे से लगाते हैं, इसको हम लोग एक रफली एक लाइन डिजाइन करते हैं और उसकी बेसिस के ऊपर हम लोग जो है वो इस लाइन को वाई एक्सिस तक एक्सटेंड कर देते हैं। जब वाई एक्सिस को ये वाली लाइन काट देती है तो जहां पे ये वाई एक्सिस को काटती है उस पॉइंट के ऊपर जो कॉस्ट आती है उसको हम लोग फिक्स्ड कॉस्ट बोलते हैं। और उसके बाद उसका जो दूसरा पोर्शन होता है वो वेरिएबल कॉस्ट का, वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये वाली जो कैलकुलेशन है वो मैं आप लोगों को जो है वो इस तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा एक एग्जांपल के जरिए से, एक इलस्ट्रेशन के जरिए से कि ये हम कैसे करते हैं, इसको हम लोग जो है वो सीखेंगे। ओके, जहां पे आ, आ, ये जो लाइन चूंकि ये एक आ, आप समझ लें कि एक एस्टीमेट की बेसिस के ऊपर, एक ऑब्जर्वेशन की बेस के ऊपर, एक विजुअल इंस्पेक्शन की बेस के ऊपर उन डाटा पॉइंट्स के दरमियान में से लाइन जो है वो ड्रॉ की जाती है और वही हर एक बंदे की अपनी ऑब्जर्वेशन होती है, वो उसकी जो है वो डायरेक्शन कोई भी रख सकता है। क्योंकि ये वाली जो लाइन होती है इसकी जो स्लोप होती है ये उसके रेट को रिप्रेजेंट करती है। जो आप अगर इसकी स्लोप चेंज कर देंगे तो रेट चेंज हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग जब भी ये लाइन लगाते हैं तो चूंकि ये एक एस्टिमेटेड रफ बेसिस के ऊपर होती है, इसलिए इस मेथड को हम लोग रफ एंड डर्टी मेथड भी कहते हैं। ये इसमें हम लोग जो है वो लाइन जो है वो अपने पास से एक रफली लाइन ड्रॉ करते हैं। ये मैं आपको लाइन ड्रॉ करने का तरीका बताऊंगा जब हम लोग जो है वो इसकी इलस्ट्रेशन जो है वो करेंगे। सो इलस्ट्रेशन की मदद से हम लोग जो है वो इस पूरी कैलकुलेशन को और उसके ज़रिए से जो भी इक्वेशन हमारी बनती है, कॉस्ट का जो फार्मूला बनता है, जैसे हम लोगों ने हाई लो मेथड में बनाया था, इसी तरीके से हम यहाँ पे भी एक फार्मूला बनाएंगे और उसकी बेसिस के ऊपर हम लोग जो है वो अपनी फ्यूचर कॉस्ट को फोरकास्ट कर सकेंगे। अब हम लोग सेकंड मेथड अप्लाई करते हैं, that is scatter graph method. Scatter graph method को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें इसका ग्राफ बनाना है। ये वाली जो कैलकुलेशंस हैं, ये, ये वाला जो डेटा है, हम एक ग्राफ में पुट करेंगे। हम एक्स एक्सिस के ऊपर यूनिट्स को ले लेंगे और वाई एक्सिस के ऊपर कॉस्ट को ले लेंगे। हम मैनुअल ग्राफ पेपर के ऊपर भी इसको ग्राफ कर सकते हैं, लेकिन चूंकि आजकल टेक्नोलॉजी है, आजकल हमारे पास सॉफ्टवेयर्स हैं और Excel भी हमारे पास अवेलेबल है, तो हम Excel को यूज करके ये आसानी से ग्राफ बना सकते हैं। तो मैं इसका ग्राफ बनाने का आपको तरीका बताने लगा हूं। सबसे पहले आप लोग इन दोनों डाटा पॉइंट्स को आप सिलेक्ट कर लें, आप इनको जो है वो सिलेक्ट कर लें। आप इन दोनों डाटा पॉइंट्स को आप लोग जो है वो लेफ्ट क्लिक करके दबा के रखें और इनको सिलेक्ट कर लें। जब आपने इनको सिलेक्ट कर लिया तो फिर अब आप इंसर्ट में चले जाएं, सिलेक्ट कर लिया, इंसर्ट में चले जाएं। इंसर्ट में ये देखें, ये आपके पास चार्ट्स नजर आ रहे हैं, ये डिफरेंट ग्राफ्स की शक्ल नजर आ रही है आपको। तो यहाँ पे आपको ये वाले जो छोटे-छोटे से डॉट्स वाले जो हैं वो ग्राफ नजर आ रहा है, तो ये हमारा Scatter-Graph है। तो मैं इसमें से Scatter-Graph की कौन सी शक्ल बनाना चाह रहा हूं, तो मैं ये कहता हूं कि मेरे पास ये वाली शक्ल जो है वो ज्यादा रेलेवेंट है, तो मैंने ये वाली शक्ल जो है वो इस ग्राफ की ले ली। तो जो मैंने अपना ग्राफ पेपर के ऊपर ग्राफ बनाना था मैनुअली, तो वो मैंने इसको सॉफ्टवेयर को यूज करके ये वाला ग्राफ जो है वो मैंने बना लिया है इस, इस सिचुएशन के अंदर। ओके, अब मैं क्या करता हूं कि अब मैंने इसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ करनी है, एक मैनुअल लाइन ड्रॉ करनी है अपनी ऑब्जर्वेशन की बेसिस के ऊपर। अच्छा जी, मैनुअल लाइन ड्रॉ करने के लिए होम में जाके तो मैं इंसर्ट में जाता हूं। इंसर्ट में जाके मेरे पास ये आप जरा गौर करें कि ये शेप्स का एक मेन्यू है, शेप्स। यहाँ पे मैंने शेप्स को किया और ये मेरे पास एक लाइन आ गई, तो इस लाइन को मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब मैं जब यहाँ पे इस ग्राफ के ऊपर जो है वो एक लाइन को ऐसे खींच सकता हूं, लेफ्ट क्लिक करके दबा के, तो मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है। ये वाली जो लाइन है अब ये मैंने अपने आप से खुद से लगाई है। अब मैं इस लाइन को एडजस्ट करूंगा by, uh, holding this line by clicking left click, तो मैं इसके मुताबिक जो है वो इस लाइन को क्या कर सकता हूं, यहाँ पे, अ, ड्रॉ कर सकता हूं। और मेरी कोशिश ये होनी चाहिए कि ये जो मैक्सिमम पॉइंट्स हैं ये इस लाइन के ऊपर आ जाएं, और मैक्सिमम पॉइंट जो है वो इस लाइन के ऊपर लाने के लिए मैं इसकी डायरेक्शन को चेंज करूंगा। तो मैं यहां से इस साइड से पकड़ के इसको ऊपर या नीचे करूंगा तो इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। तो अगर मैं इस लाइन को पकड़ के ऊपर नीचे करूंगा तो ऐसे हो जाएगी, और अगर मैं इसके सिरे को पकड़ के ऊपर नीचे करूंगा तो इसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज कर ली है थोड़ा इस, इस लिहाज से।
सपोज मैं ये कहता हूं कि ये वाली इसकी डायरेक्शन बनती है, ये, ये इस तरीके से मैंने इसके मोस्टली पॉइंट को जो है वो कंसीडर कर लिया है और ये इसकी जो है वो डायरेक्शन बन रही है जो मेरे नज़दीक है। ये मैंने समझा कि ये इसकी ये डायरेक्शन बनती है, लेकिन अब ज़रा गौर करें, एक दो तीन पॉइंट चार पाँच छः पॉइंट इसके नीचे हैं और ये भी मोस्टली नीचे हैं और ऊपर वो दो पॉइंट नज़र आ रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ और इस लिहाज से ये मेरे पास जो है वो मोस्टली ये वाले पॉइंट तो ऊपर आ गए हैं, ये लेकिन थोड़े से नीचे हैं, तो मैं इसकी डायरेक्शन थोड़ी सी और नीचे कर देता हूँ। तो मैं ये कहता हूँ कि ये वाली जो है इसका पॉइंट ये ठीक बन रहा है कि ये नॉर्मली जो है वो हमारे पास इन कॉस्ट को रिप्रेजेंट कर सकता है। ये वाली लाइन जो है इस, इस तरह से इस कॉस्ट को ये वाली लाइन जो है वो रिप्रेजेंट कर सकती है। ये मैं, मैंने अपने पाथ से हाथ से लगा ली है। अब आप जरा गौर करें, ये मैंने अगर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करूंगा तो ये इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, इसकी जो है वो इसकी कॉस्ट के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा। अब इसमें मैंने पहले क्या निकालना है, पहले फिक्स्ड कॉस्ट निकालनी है। पहले वाले मेथड में पहले मैं वेरिएबल पर यूनिट निकालता था, इसके अंदर मुझे पहले जो है वो फिक्स्ड कॉस्ट निकालनी है, that is my A, that is Y intercept. Y intercept क्या होता है कि जहां पे लाइन वाई एक्सिस को काट रही होती है उसको हम लोग वाई इंटरसेप्ट बोलते हैं। तो ये चूंकि इसके दरमियान में है, ये 2000 है और ये इसके दरमियान में है, तो मैं ये कहता हूं कि ये तकरीबन तकरीबन जो है वो, आ, आप समझ लें कि ये कॉस्ट बनती है वन, आ, आ, आलमोस्ट 125, तो ये 2125 की कॉस्ट बन जाती है। 2125 की मेरे पास जो है वो ये फिक्स्ड कॉस्ट आ जाती है, जो मैंने इसको ऑब्जर्व करके किया है कि मैंने ये ग्राफ लगाया और इसकी पॉइंट लाइन को वाई एक्सिस तक बढ़ा दिया, जहां पे इसने वाई एक्सिस को काटा वो वाला इसका वाई इंटरसेप्ट आ गया और वाई इंटरसेप्ट के ऊपर मेरी वैल्यू जो है वो 2125 आती है। ये मैंने ग्राफ से देख के इसको लिख लिया है। ओके, अब मैं कोई सा भी एक पॉइंट, कोई सा भी किसी भी जगह पे ऊपर मैं इस, इस लाइन के ऊपर ले लूंगा। अब आप देखें इस लाइन के ऊपर कितने सारे पॉइंट्स आ रहे हैं जो इस लाइन के ऊपर हैं। जो मैं कहता हूं जी एग्जैक्टली लाइन के ऊपर है वो ये वाला पॉइंट है जो कि 2000 और 4000 के पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके अलावा ये भी ले सकता हूं, ये क्या कर रहा है, 4100 और 2100 का पॉइंट है। ये वाला पॉइंट भी ले सकता हूं, ये 2200 और 4200 का पॉइंट है। ये वाला पॉइंट भी ले सकता हूं, ये 1900 और 3900 का पॉइंट है। तो मैं कोई सा भी पॉइंट ले लेता हूं। चले मैं यही वाला पॉइंट लेके आपको जो है वो कैलकुलेशन करके बताता हूं। मैं ये कहता हूं कि ये इसके ऊपर एक्स की वैल्यू 1900 है और कॉस्ट की वैल्यू 3900 है, तो मैं इसके ऊपर एक्स की वैल्यू जो है वो 1900 डाल देता हूं और जो वाई की वैल्यू है वो है मेरे पास ये वो 3900, तो मैंने ये भी डाल दिया इसके ऊपर।
इस लिहाज से जब मैंने ये कहा कि फिक्स कॉस्ट जो है वो इसकी वो 2125 है, तो मैंने इसमें से अब इसकी वेरिएबल कॉस्ट निकाली। टोटल कॉस्ट है इस पॉइंट के ऊपर उनतालीस सौ, उसमें से जो फिक्स्ड कॉस्ट है that is Y intercept that is इक्कीस सौ पच्चीस, और फिर मेरे पास वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगी इज इक्वल टू उनतालीस सौ माइनस इक्कीस सौ पच्चीस, तो ये मेरे पास जो है वो ये वाला इसका वेरिएबल रेट आ गया 0.934, ये मेरे पास पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट आ गई। अब मैं इस फार्मूला को यूज करूंगा और मैं इसका इक्वेशन का इक्वेशन बना लेता हूं कि मैं ये कहता हूं ये 2125 जो है वो इसकी फिक्स कॉस्ट है और 1 नहीं बल्कि आता यहाँ पे मैं लिखता हूं, अ, 0.934, ये इसकी वेरिएबल कॉस्ट है और मल्टीप्लाई बाय मैं इसको लिख देता हूं number of units, number of units के साथ इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं, that is my x, ये एक्स की वैल्यू है। तो इस तरीके से ये मेरे पास एक फंक्शन बन गया। अब मैं अगर इसको थ्री, थ्री थाउजेंड यूनिट के ऊपर कैलकुलेशन करता हूं तो ये मेरे पास आ जाएगा जी इक्कीस सौ पच्चीस, टू वन टू फाइव प्लस मैंने किया इसका variable rate multiply by point, uh, nine nine three four और मल्टीप्लाई बाय मैंने 3000 कर दिया, तो ये मेरे पास कैलकुलेशन आएगी और इस कैलकुलेशन में मैंने क्या करना है इज इक्वल टू, अ, 2125 प्लस मैं कर देता हूँ, अ, ब्रैकेट के अंदर लिखूंगा, अ, अ, point nine three four multiply by 3000, इनको मैंने फॉर्मूला लिख के कैलकुलेट किया तो ये मेरे पास आ गई 4927। इस मेथड के मुताबिक जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उसके मुताबिक जब मैंने इसकी कैलकुलेशन की तो ये मेरे पास आ गई 4927। अब ये देखो, अगर मैं इसकी ये वाली लाइन को थोड़ा सा नीचे कर दूंगा और इधर से थोड़ा सा ऊपर कर दूंगा तो फिर भी ये वाले रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट्स आ जाएंगे। तो इस तरीके से ये चूंकि लाइन मैंने खुद से ड्रॉ की है और उसकी डायरेक्शन थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होगी और वो person to person observation change हो जाएगी, तो ये वाली कैलकुलेशन भी मेरी चेंज हो जाएगी। ये मैंने पूरी कैलकुलेशन करने का आपको एक तरीका समझाने की कोशिश की है। अगर मैं इसकी डायरेक्शन थोड़ी बहुत चेंज करूंगा तो ये मेरी कॉस्ट का फॉर्मूला जो है वो चेंज हो जाएगा। तो आप गौर कीजिएगा कि ये वाला जो है एक रफ एंड डर्टी मेथड है और ये ऑब्जर्वेशन ऑफ the, अ, अ, जो है वो एनालिस्ट होती है कि एनालिस्ट जो है वो इसको किस तरीके से ऑब्जर्व कर रहा है और उस लाइन को कैसे ड्रॉ कर रहा है उसके मुताबिक इसका फॉर्मूला बनेगा और इसकी कॉस्ट जो है वो हमारी हाई लो मेथड के मुताबिक जो हमने कॉस्ट कैलकुलेट की थी उससे मुख्तलिफ आ जाएगी। जैसे मैंने यहाँ पे अगर इस, इस मेथड में मैं देखूँ तो मैंने आप कॉस्ट कैलकुलेट की है थ्री, थ्री थाउजेंड के ऊपर फाइव थाउजेंड, और इस मेथड के मुताबिक मैंने कॉस्ट इसकी जो कैलकुलेट की है वो थ्री थाउजेंड के ऊपर वो आती है four thousand nine hundred and twenty seven। तो ये दो डिफरेंट मेथड्स हैं, चूंकि इनकी कैलकुलेशन और इसको अप्लाई करने का तरीका डिफरेंट है, इसलिए इसके ऊपर कॉस्ट भी डिफरेंट हो सकती है। और ये दोनों चूंकि एक्यूरेट नहीं हैं, क्योंकि इसमें, अ, सिर्फ दो डाटा पॉइंट्स लिए गए हैं और इसमें हम लोगों ने अपनी मैनुअल ऑब्जर्वेशन की बेसिस के ऊपर कैलकुलेशन की है, तो इसलिए ना इसको रिलायबल समझा जा सकता है ना इसको रिलायबल समझा जाता है। तो फिर अब हम लोग रिलायबल कौन सी चीज कर सकते हैं, तो उसके लिए हम लोग फिर अब तीसरा मेथड यूज करते हैं।